Dosto aj ki is video mein hum log janenge ki jo hamara gold hota hai, sona hota hai, usmein carat kya cheez hoti hai. Jab bhi aap sona lene ke liye jaate hain to aap yah cheez zarur poochte honge ki yah kitne carat ka sona hai. Aaj ki is poori video ko yadi aap dhyan se dekh lete hain to aap achhe se samajh jayenge ki gold mein carat kya hota hai aur jo hamara carat hota hai, 1 carat hai, 2 carat hai, 3 carat hai, kitne jitne carat honge us carat mein kitni shudhta hai, और ये जान लेते हैं। देखिए, इस दुनिया में कोई भी चीज़ अगर है तो वह सबसे पहले तो वह 100% शुद्ध होती है, हर चीज़। उसके बाद उसमें मिलावट की जाती है, ठीक है। अब वह मिलावट कितनी की जाती है वह भी परसेंटेज में ही होती है। मिलावट भी हमारी परसेंटेज में होती है और जो हमारी शुद्धता होती है वह भी हमारी परसेंटेज में ही होती है। तो जैसे कि हमारा कोई भी चीज़ है उसकी शुद्धता कितने में किसमें होती है, 100% में होती है। लेकिन जो हमारा सोना होता है, gold होता है, उसमें जो शुद्धता होती है वह 100% तो होती है, लेकिन उसको हम लिखते कैसे हैं, उसको हम लिखते हैं 24 carat, उसको हम लिखते हैं। तो 24 carat यदि लिखा हुआ है तो वह सोना हमारा 100% शुद्ध है। अब इसी तरह अब इस सोने में मिलावट होती जाती है। क्यों? क्योंकि जो हमारा 24 carat का जो हमारा सोना होता है वह पूरी तरह से शुद्ध होता है और यह इतना ज़्यादा मुलायम होता है कि इसको हम पहन नहीं सकते। इससे जो आभूषण बनेंगे उसको हम अपने शरीर में पहन नहीं सकते। क्यों? क्योंकि वो बहुत जल्दी वो मुड़ जाएंगे और टूट जाएंगे। इसीलिए यह 24 carat का जो सोना होता है यह बहुत ही मुलायम होता है। इसीलिए मार्केट में हमें 24 carat शुद्ध सोना नहीं मिलता है। अब हमें मिलता कौन कौन सा सोना है? हमें 23 carat का gold मिल जाएगा, 22 carat का gold मिल जाएगा, 21 carat का gold मिल जाएगा। इस तरह से हमारा आप नीचे चले आएंगे। जैसे जैसे आप नीचे आते चले जाएंगे वैसे वैसे इसकी शुद्धता जो है वह कम होती जाती है। मतलब कुल मिलाकर के मिलावट जो है वह बढ़ती चली जाती है। अब बात यह आती है कि हम कितने carat का सोना लें कि हम पूरी तरह संतुष्ट रहें कि हमारा सोना हमने जो खरीदा है वह हमने सही जो पैसा दिया है वह हमें पूरा का पूरा वापस मिल गया है। मतलब जो जैसे कि आपने पैसा दिया, पैसा के बदले आपको क्या मिला? सोना मिला। तो मतलब यह हुआ कि आपने जो सोना खरीदा है उसके लिए जो पैसे दिए हैं उसका जितना अपना पूरा रिटर्न मिलना चाहिए वो मिला है कि नहीं मिला है। तो उसके लिए आपको यह पता होना चाहिए कि जो आपका 23 carat का gold है इसमें कितने परसेंट शुद्धता है। तो आइए जानते हैं। देखिए, सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि जो भी हमारा 24 कैरेट का गोल्ड होता है वह हमारा 100% शुद्ध होता है। या तो आप 24 कैरेट बोल दीजिए या तो फिर 100% शुद्धता बोल दीजिए, तो वह हमारा सोना हो जाएगा। ठीक है, सोना। अब बात यह आती है कि 24 कैरेट का गोल्ड तो हमारा 100% शुद्ध हो गया, लेकिन अगर हम यह देखना चाहें कि हमारा एक कैरेट का अगर हमारा गोल्ड है तो उसकी शुद्धता कितनी होगी, ठीक है, अगर हमको वह पता चल जाए तो उससे हम हर कैरेट की शुद्धता हम निकाल सकते हैं। तो एक कैरेट का जो शुद्ध होगा, शुद्धता होगी वह कैसे होगी? टोटल हमारा कितनी शुद्धता होती है किसी भी गोल्ड की, हमारी 100% की शुद्धता होती है। उसमें हम हमारा जो 100% शुद्धता तो ये हो गई, लेकिन कैरेट कितना हुआ हमारा? कैरेट हुआ हमारा चौबीस, चौबीस कैरेट का जो हमारा गोल्ड होगा वह 100% शुद्ध होगा। ठीक है, तो हम इसका डिवाइड कर देंगे, तो हम जब इसका डिवाइड कर देंगे तो आ जाएगा 4.167%। यह हो गया हमारा एक कैरेट का जो हमारा सोना होगा उसकी शुद्धता इतनी हुई, उसमें इतना शुद्धता है, बाकी पूरा का पूरा उसमें अशुद्धता है, उसमें मिलावट है। बाकी मान लीजिए आपका 4% हुआ ना, तो लगभग 96% उसमें मिलावट है और 4% ही उसमें सोना है, अगर वह एक कैरेट का गोल्ड है। अब बात यह आती है कि आप मार्केट में गए, आपने बोला 23 कैरेट का हमको सोना दे दीजिए, तो 23 कैरेट का सोना में कितनी शुद्धता होगी? एक कैरेट में कितनी है? 4.167% हमारी शुद्धता होती है। और कितने कैरेट का हमको लेना है? 23 कैरेट का लेना है। तो 23 का जब हम इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा आ जाएगा 95.841%। मतलब अगर आपका 23 कैरेट का यदि आप गोल्ड लेते हो तो वह कितना शुद्ध होगा? पंचानवे दशमलव आठ चार एक परसेंट शुद्ध होगा, लगभग 96% वो हमारा सोना शुद्ध होता है। इसीलिए तेईस पर 23 कैरेट का जो गोल्ड होता है वो लोग ज्यादा लेना प्रेफर करते हैं, ज्यादा लेना पसंद करते हैं, क्योंकि उसमें शुद्धता ज्यादा होती है। इसी के साथ आप जब होलोमार्क वाला जब आप गोल्ड लेने के लिए जाएंगे ना, तो उसमें यही चीज नाइन, यह, यह चीज ना लिख करके वहां पर 958 भी लिखा हुआ होता है। इसका मतलब यही हुआ कि यह 23 कैरेट गोल्ड है, उस होलोग्राम वाले पे यह चीज लिखी हुई होती है, तो यह चीज भी देख करके आप जान सकते हैं। और 23 कैरेट वाला, ये तो होलोग्राम वाली चीज अगर इसे लिखी हुई है तो आप क्लियर ही हो गया, क्योंकि होलोग्राम वाला जो सोना होता है वह पूरी तरह से लगभग शुद्ध होता है, जितना परसेंट उसमें होता है उतना परसेंट उसमें लिखा हुआ होता है। लेकिन जहां पर यह चीज नहीं लिखी हुई है, अगर वो 23 कैरेट कह रहा है, इसका मतलब यह हुआ कि उसमें इतनी शुद्धता है। अगर आप 22 कैरेट का यदि आप गोल्ड लेने के लिए जाते हो तो एक कैरेट का कितना हुआ? वन Four point one six seven into twenty two. अब जब आप इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा ninety one point six seven four percent. जो हमारा 22 कैरेट का सोना है उसमें कितनी शुद्धता हुई? उसमें हुई 91.674 परसेंट हुआ उसमें शुद्धता। कुल मिलाकर के बात ये हुई कि इसमें लगभग 9 परसेंट के आसपास, ये साढ़े आठ परसेंट, पॉइंट सिक्स है ना, तो लगभग साढ़े आठ परसेंट के आसपास इसमें मिलावट है, इसमें लगभग चार परसेंट के आसपास मिलावट है। अगर यहाँ और यहाँ पर यदि आपका होलोग्राम का अगर है, आपका सोना है, तो उसमें लिखा होगा 916, 916 उस पर लिखा हुआ है। इसका मतलब यही हुआ कि वह जो हमारा सोना है वह 22 पर कैरेट का है। अगर इसी जगह पे यदि आपका 21 कैरेट लिखा हुआ है तो इसका मतलब ये हुआ, हुआ कि 4.167 हुआ और इसमें हम 21 का मल्टीप्लाई कर देंगे, तो जब 21 का मल्टीप्लाई कर देंगे तो आ जाएगा 87.507 परसेंट। तो इसमें देखिए सत्तासी परसेंट शुद्धता हुई, बाकी टोटल हमारी अशुद्धता हुई। तो यह जो सोना होगा इसमें क्या लिखा होगा, 875। यदि आपका होलोग्राम वाला सोना है ना तो उस पर यह चीज जरूर लिखी हुई होगी। अब अगर होलोग्राम वाला सोना नहीं है तो उस पर इतनी शुद्धता होगी 87.507, ठीक है। अगर आपका 20 कैरेट का यदि सोना है आपका, तो 20 कैरेट का होगा तो 4.167 into twenty is equal to ये हमारा आ जाएगा 83.34 परसेंट। तो हमारे जो अगर 20 कैरेट का सोना है तो उसमें कितनी शुद्धता हो गई, तिरासी दशमलव तीन चार परसेंट। अगर इसको हम जो अगर आपका होलोग्राम का सोना है तो उस पर लिखा होगा eight three three, eight three three यदि लिखा हुआ है तो आप समझ जाएंगे कि यह जो सोना है हमारा वह 20 कैरेट का सोना है। तो इसी तरह से आप स्वयं ही निकाल सकते हैं कि जितने भी कैरेट का आपका सोना है तो उसमें शुद्धता कितने परसेंट है। इसी तरह से आप 18 कैरेट का भी निकाल सकते हैं, 16 कैरेट का भी निकाल सकते हैं, 19 कैरेट का भी निकाल सकते हैं, खुद ही आप निकाल सकते हैं। बस आपको क्या करना है, उस कैरेट में आप इस संख्या का मल्टीप्लाई कर देंगे। अब यह संख्या क्या चीज, कौन सी संख्या है, यह संख्या है एक कैरेट गोल्ड की शुद्धता हुई। तो मुझे उम्मीद है कि आपको यह पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा और आपको यह भी समझ में आ गया होगा कि गोल्ड में कैरेट क्या होता है और कैरेट में, एक कैरेट में कितनी शुद्धता होती है। और इसी तरह से आप 24 कैरेट का, 23 कैरेट का, 21 कैरेट का, इसी तरह से आप सारे जितने भी कैरेट हैं हमारे उनके आप शुद्धता निकाल सकते हैं। तो वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, जिससे उनको भी यह चीज़ अच्छे से समझ में आ जाए, जिससे वो भविष्य में कभी सोना लेने जाएं तो कैरेट का निर्धारण करने से पहले कितने कैरेट का गोल्ड उन्हें लेना है उसके लिए वो पूरी सावधानी बरतें। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में। नमस्कार दोस्तों।